Hi everyone, my name is Deepak Gupta. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इनकैप्सुलेशंस, राइट। प्रीवियस वीडियो में हमने डिस्कस किया था पॉलीमॉर्फिज्म क्या होता है, टाइप्स डिस्कस किया था, compile time polymorphism and run time polymorphism with example, right. अगर जहां आपका छूट गया तो आप प्रीवियस वीडियो देख लो, very very important for the interview purpose, ठीक है। चलिए आज हम बात करने वाले हैं Encapsulation. मैंने यहाँ पे देखो डेफिनेशन लिखा है, encapsulation is achieved through the use of access modifiers and setter and getter methods. मतलब इसके अंदर आपको एक्सेस मॉडिफायर यूज करना है, दैट इज मतलब कि इसका कहने का मतलब ये हुआ कि हम जो वेरिएबल डिक्लेयर करेंगे Encapsulation क्लास के अंदर वो प्राइवेट होनी चाहिए, तो एक्सेस मॉडिफायर यूज करना है, एंड Setter Getter मेथड जो होती है वो पब्लिक होना चाहिए, ठीक है। ये दोनों कॉन्सेप्ट बेसिकली यूज होगा Encapsulation में। नेक्स्ट लाइन देखो, encapsulation is used to wrapping up of the data and methods into a single unit call a class. मतलब एक क्लास के अंदर जो डेटा है आपका, जो methods है, एक सारी methods जो डेटा है एक एक क्लास के अंदर, एक सिंगल यूनिट के अंदर बाइंड करना Encapsulation का काम है, ठीक है। अब नेक्स्ट पॉइंट मैंने इसमें लिखा है, देखो इसी के अंदर, it helps in hiding implementation details of a class and only exposing the necessary functionalities. इसका क्या मतलब हुआ, जो क्लास के अंदर जो भी हम लोग इंप्लीमेंट करेंगे, ठीक है, वो हाइड रहेगा और ओनली उसकी फंक्शनैलिटी जो होगा वो यूजर को विजिबल होगा, यूजर यूज कर सकता है। छोटा सा एग्जाम्पल है इसका, देखो कि हमारा फोन है, जब हम कॉल करते हैं किसी को तो कॉल ऑटोमेटिकली लग जाता है, उसके लिए हम कोडिंग नहीं करते हैं, ठीक है ना। उसके लिए कोडिंग तो किया गया होगा ना, तो आप एज ए यूजर आप उसकी फंक्शंस को यूज कर पा रहे हो, ठीक है। क्लियर पॉइंट, इसका ये मतलब है। डन। अब यहाँ पे देखो इनकैप्सुलेशंस के अंदर दो चीजें यूज किया गया है। एक तो आपका यूज होगा Data Hiding, देखो यहाँ पे लिखा है it it helps in hiding, तो Data Hiding का कॉन्सेप्ट और दूसरा abstraction. Clear point, we will discuss with example, ठीक है पॉइंट। तो आप मतलब एज ए यूजर आप उसको यूज कर पा रहे हो। सेकंड एग्जांपल है आपका एटीएम मशीन। आप जब पैसे निकालते हो वहां से जाके, तो आप क्या करते हो, पिन कोड डालते हो और अमाउंट इंटर करते हो और आपका अमाउंट क्या होता है, विड्रॉल हो जाता है, ठीक है ना। तो उसके लिए हम कोडिंग नहीं करते हैं, तो जो बैकएंड कोडिंग है, जो इम्प्लीमेंटेशन है, वो उसका हाइड है और only exposing the necessary functionality, मतलब ओनली आप उसको यूज जो फंक्शनलिटी है, उसके जो फंक्शंस है एज ए यूजर आप उसको यूज कर पा रहे हो। क्लियर पॉइंट, डन। चलिए अब नेक्स्ट थर्ड एग्जांपल ऐसे भी बोल सकते हो आप। देखो जब हम लोग फीवर, बीमार उमार कभी पड़ते हैं ना, जब फीवर उवर होता है, कोल्ड होता है, तो डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर आपको ना एक कैप्सूल देता है। तो देखना उस कैप्सूल के अंदर ना हाफ जो होगा अलग कलर का होगा और हाफ जो होगा डिफरेंट कलर का, उसमें मल्टी मल्टी कलर्स का विटामिन टाइप का मल्टी कलर डॉटेड डॉटेड टाइप रहेगा, ठीक है। उन दोनों को एक एक बेसिकली बाइंड करके रखते हैं कैप्सूल के अंदर, एक रैप करके रखते हैं, ठीक है ना, एक सिंगल यूनिट के अंदर। तो उसको हम लोग बोलते हैं क्या, Encapsulation. एग्जाम्पल बोल सकते हो, ये एग्जाम्पल Encapsulation का है, इनकैप्सुलेट कर देना डेटा को सिंगल यूनिट के अंदर, ठीक है। अब नेक्स्ट पॉइंट देखो यहाँ पे, encapsulation in Java can be achieved by तो declaring the variables of a class as a private. याद रखना वही चीज तो मैंने यहाँ पे लिखा है, access modifiers, ठीक है ना। तो ये आपका प्राइवेट क्या है, access modifiers है, ठीक है। Next point, providing public setter and getter methods. ये जो setter and getter मेथड है इसको आपको पब्लिक बताना पड़ेगा, ठीक है ना, to modify and view the variables value, ठीक है ना। क्लियर है पॉइंट। चलिए एग्जाम्पल के थ्रू हम समझते हैं इसको। तो मैं यहाँ पे क्लास बना लेता हूँ, फाइल का नेम दे दिया डेमो डॉट Java, कुछ भी दे सकते हो आप। चलिए मैं रिप्लेस कर लेता हूँ इसको। चलिए डन, मैंने यहाँ पे क्लास बनाया, क्लास का नेम दे दिया टेस्ट। अब इसके अंदर हमने यहाँ पे प्राइवेट वेरिएबल डिक्लेयर करना है ना, इंट एक्स आपका जो है ये है आपका क्या बोलते हैं data hiding, यहाँ पे आपका data hiding हो रहा है, ठीक है, data hiding, clear point. Next आपको setter and getter method use करना है, ठीक है ना। तो मैंने यहाँ पे लिखा पब्लिक, क्योंकि पब्लिक बताना है आपको, पब्लिक वॉइड सेट एक्स, इसके अंदर आपको पैरामीटर पास करना है इंट टाइप का, मैंने ले लिया a and then x equal to a, a में जो वैल्यू रिसीव होगा वो चीजें आपका x में हमने यहाँ पे असाइन कर दिया। ये बेसिकली यहाँ पे जो हो रहा है इसको बोलते हैं, आप जो ये कॉन्सेप्ट हो रहा है आपका, इसको बोलते हैं बेसिकली एब्स्ट्रैक्शन। क्या बोलते हैं, एब्स्ट्रैक्शन। क्लियर है पॉइंट। तो आप बोल सकते हो यहाँ पे राइट कर देता हूं मैं data abstraction, data abstraction, clear point. अब इसके अंदर मैंने अभी जस्ट एग्जांपल दिया था आपका, आपको एक एटीएम मशीन का। तो बेसिकली एटीएम मशीन के अंदर हम पैसे निकालने जाते हैं तो उसके अंदर क्या कोडिंग लगा ये मुझे नहीं पता है, लेकिन मैं एज ए यूजर उसको यूज कर पा रहा हूँ, ठीक है। तो ये बेसिकली आपका क्या है, डेटा आपका हाइड है यहाँ, लेकिन इसको गेट करना है तो मैं यहाँ पे लिखूंगा पब्लिक इंट, यहाँ पे रिटर्न करना है इसलिए इंट टाइप मैंने बताया, ठीक है। और यहाँ पे लिख देता हूँ गेट एक्स मेथड, ठीक है। इस मेथड के अंदर हम यहाँ पे रिटर्न करवा देंगे इसको, एक्स, एक्स को रिटर्न कर देंगे। तो क्या करेंगे, जब इस मेथड को हम लोग कॉल करेंगे तो इसकी वैल्यू हम लोग गेट कर सकते हैं। यहाँ तो आपका डेटा हाइड है, क्लियर है पॉइंट। चलिए अब हम लोग यहाँ पे एक अलग सा क्लास बना लेते हैं। अभी हम इसको थोड़ा सा एक्सेस करके देखते हैं, ठीक है। तो क्लास टेस्ट का आप क्या करोगे, ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लो टेस्ट। चलिए अब यहाँ पे मैंने T one dot X equal to ten दे दिया और मैंने इसको यहाँ पे प्रिंट करा दिया system dot out dot print L N, and then हमने यहाँ पे टी वन डॉट एक्स को बेसिकली प्रिंट करा दिया। चलिए देखते हैं हमारा, बेसिकली मैंने इसको प्राइवेट डिक्लेयर किया है तो आउट ऑफ द क्लास आप यूज नहीं कर पाओगे इसको। In this case we will get a compile time error, let me check, ठीक है। चलो मैं यहाँ पे सी एम डी ओपन कर लेता हूँ एंड देन कंपाइल करो फाइल को java c demo dot java। चलिए इंटर करते हैं, देखिए आपके पास एरर आ रहा है। तो देखो टी वन डॉट जब वैल्यू हम असाइन कर रहे हैं यहाँ पे भी एरर आ रहा है, प्रिंट करा रहे हैं यहाँ पे भी एरर आ रहा है, क्योंकि ये प्राइवेट है, ठीक है ना। तो प्राइवेट डेटा को जो वेरिएबल है आप आउटसाइड दी क्लास एक्सेस नहीं कर सकते, क्लियर पॉइंट। अब हम इसका ये, ये वाली मेथड को बेसिकली इस वाले मेथड में वैल्यू पहले क्या करेंगे, सेट करेंगे। तो किस टाइप की पैरामीटर है, इंट टाइप का। तो इस ये पहले हम लोग मेथड यहाँ पे क्या करेंगे, कॉल करेंगे T one dot set X, और इसके अंदर हमने टेन पास कर दिया इंटीजर टाइप। अब ये टेन क्या हो जाएगा, ए में जाके इस वाले वेरिएबल में रिसीव हो जाएगा और ए की वैल्यू असाइन हो जाएगा आपका एक्स में। तो यहाँ पे आपका डेटा हाइड है, याद रखना, यही तो है डेटा एब्स्ट्रैक्शन, क्लियर है पॉइंट। और ये डेटा आपका यहाँ पे आ गया तो डेटा आपका हाइड है। चलिए अब मैं इस मेथड को कॉल करूंगा जहां पे रिटर्न करवा रहा हूँ, ठीक है। तो T one dot get X method को, अब क्या हो जाएगा, जब मैं इसको कॉल करूंगा तब डेटा आपका प्रिंट हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट आपका कहलाता है Encapsulation. अब ये चल जाएगा क्लास ए, देखो क्लियर है पॉइंट। तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, कई बार इंटरव्यू में पूछा गया है, ठीक है ना। तो यहाँ पे डेटा आपका सिक्योर रहता है, ठीक है ना। जैसे एटीएम मशीन है, मैंने क्या बताया कि इम्प्लीमेंटेशन उसके अंदर क्या हुआ है I don't know, but as a user हम यूज कर पा रहे हैं। तो आपका डेटा क्या है यहाँ पे, आपका हाइड है, आप इसको एक्सेस कर रहे हो यहाँ पे, ठीक है, मेथड की हेल्प से। क्लियर है पॉइंट। और यहाँ पे इस मेथड के हेल्प से हम इस मेथड में क्या कर रहे हैं, Setter मेथड में, सेट मेथड में हम यहाँ पे वैल्यू पास कर रिसीव हो रहा है और यहाँ पे ए में असाइन हो रहा है, ठीक है। ये डेटा ए में अब क्या आ गया आपका, जो टेन दिया मैंने टेन आ गया, तो डेटा हमारा हाइड है, ठीक है। यहाँ पे रिटर्न कर रहा है, जब हम इसको कॉल कर रहे हैं उस समय ये प्रिंट हो रहा है। क्लियर है पॉइंट? तो इसको बोलते हैं हम लोग Encapsulation. आई होप क्लियर है, इसको नोट कर लो। और दूसरा पॉइंट, एक और पॉइंट मैंने यहाँ पे लिखा था, ये देखो, देखो method to modify and modify and views the value variable values, ठीक है। अब इसकी वैल्यू अगर जहां आप यहाँ पे कर दो प्लस प्लस एक्स, तो ये वैल्यू अब आ जाएगा अलेवन, चेंज हो जाएगा, ठीक है। चलिए देखते हैं, क्यों मॉडिफाई हो जाएगा, वेरिएबल की वैल्यू तो मॉडिफाई हो सकता है ना। चलिए देखते हैं हम लोग, देखिए यहाँ पे अलेवन है, ठीक है। ये चीजें याद रखिएगा, आप इसकी मेथड को मॉडिफाई कर सकते हैं, वैल्यू चेंज कर सकते हैं, ठीक है। यह है आपका एग्जाम्पल नंबर टू, ठीक है। तो आप इसको नोट कर लो, नोट करके प्रैक्टिकल करो, प्रैक्टिकल करोगे तभी लॉजिक्स क्लियर रहेगा, ठीक है। कोई डाउट रहता है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, ठीक है, आई विल रिप्लाई, ठीक है ना। तो आज इस हमने डिस्कस किया Encapsulation, आप इसको नोट कर लो, नोट करके प्रैक्टिकल करो, ठीक है। एंड लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye.